Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो आज मैं आप लोगों के साथ बंगाली वाइट पुलाव और चिकन की रेसिपी शेयर करूंगी। ये दोनों कॉम्बो बहुत ही टेस्टी होती है और बहुत ही इजी है बनाना। तो चलिए बिना किसी देरी के इस मज़ेदार रेसिपी को हम शुरू करते हैं। तो पहले मैं चिकन को बनाऊंगी, जिसके लिए मैंने कढ़ाई में मस्टर्ड ऑयल ऐड किया है। तो मैंने यहाँ पे कोई मेजरमेंट नहीं बताया है, मैंने अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें मतलब ऑयल ऐड किया है। आज मैं थोड़ा ज़्यादा ऑयल ऐड करके ही चिकन बना रही हूँ, इससे चिकन ज़्यादा टेस्टी बनती है। अगर आप लोग तेल कम खाते हैं तो थोड़ा कम ऐड कर सकते हैं। अब मैं इसमें जो 2 तेज़पत्ते ऐड कर दूँगी, उसके बाद बारीक कटे हुए प्याज को ऐड करूँगी। तेज़पत्ते और प्याज को आप ऐड कीजिएगा और इसे प्याज को ना आपको लगातार चलाते हुए भुनना है तब तक जब तक कि ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए, या फिर तब तक भुनिएगा जब तक कि प्याज थोड़ी सॉफ्ट ना हो जाए। इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी होती है और बहुत ही जल्दी बन जाती है। अब मैं इसमें नमक ऐड करूँगी। नमक इसलिए ऐड करेंगे क्योंकि नमक ऐड करने से ना आपकी जो कुकिंग की प्रोसेस है वो जल्दी होने लगती है और जो प्याज है वो जल्दी से सॉफ्ट हो जाएंगे। तो प्याज को हमें थोड़ी देर तक भून लेना है अच्छी तरह से। उसके बाद हमें इसमें चिकन को ऐड करना है। तो चिकन को ना मैंने अच्छी तरह से मैरिनेट करके रखा है। चिकन को आपको अच्छी तरह से वॉश कर लेना है। उसके बाद टर्मरिक पाउडर और सॉल्ट से इसे मैरिनेट कर देना है। इससे क्या होता है, चिकन अगर आप मैरिनेट करके ऐड करेंगे ना तो आप चिकन में जो वो बैड स्मेल आती है वो नहीं आएगी। अब मैं क्या करूँगी, चिकन को प्याज के साथ चला के मिला लूँगी और हमें चिकन को अच्छी तरह से फ्राई करना है। चिकन को जितना अच्छी तरह से आप फ्राई कीजिएगा चिकन उतनी ही टेस्टी होती है। चिकन को फ्राई करते करते आपकी ये जो प्याज है वो भी अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाएगी। सीरियसली फ्रेंड, ये चिकन की रेसिपी बहुत ही टेस्टी होती है और बहुत ही अच्छी लगती है और बहुत झटपट बन जाती है, ज़्यादा कोई मुश्किल काम नहीं है। अब मैं इसमें जो मैंने अदरक और लहसुन को पेस्ट करके रखा था उसको ऐड कर दूँगी। तो 7 से 8 लहसुन की कली है और 1 इंच अदरक है, इसे मैंने पेस्ट कर लिया। उसके बाद इसमें ऐड कर दूँगी और इसे भी चिकन के साथ हमें अच्छी तरह से भून लेना है। तब तक भूनिएगा जब तक कि अदरक लहसुन का जो कच्चा स्वाद होता है ना ना चला जाए, तब तक भूनिएगा। तो क्या है, अच्छा आपका चिकन बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो मैं अब पुलाव बना लूँगी, जिसके लिए मैंने यहाँ पे इंडिया गेट बासमती राइस लिया है। तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कोई भी बासमती राइस ले सकते हैं।
तो मैंने ना राइस का मेज़रमेंट इस ग्लास से किया है, आप चाहे तो कप या कटोरी से भी कर सकते हैं। उसके बाद राइस को धो देना है और 15 मिनट तक इसे फूलने के लिए रख देना है। इससे क्या है, आपकी पुलाव खिली खिली और लंबी होगी चावल। अब कुकर को ऐड करना है, उसमें रिफाइन ऑयल को ऐड करना है और थोड़ी देर गर्म होने के बाद मैंने इसमें 2 तेज़पत्ते ऐड किए हैं। आप चाहे तो इसकी जगह पे घी या बटर का भी यूज़ कर सकते हैं, बट रिफाइन ऑयल में भी पुलाव बहुत ही टेस्टी होती है। अब इसमें खड़े गरम मसाले ऐड करने हैं, तो मैंने यहाँ पे केवल दालचीनी का यूज़ किया है, आप चाहे तो इलायची भी ऐड कर सकते हैं। उसके बाद हमें इसमें काजू और किशमिश को ऐड करना है, तो इसका भी क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग बढ़ा या कमा सकते हैं।
हमें इन्हें तब तक भुनना है जब तक कि किशमिश फूल ना जाए। ज़्यादा नहीं भुनिएगा, नहीं तो क्या है किशमिश जो है जल जाएगी। उसके बाद इसमें राइस को ऐड करना है और लगातार चलाते हुए इसे अच्छी तरह से हमें लो मीडियम फ्लेम पे भून लेना है। ज़्यादा नहीं, बस 2-4 मिनट तक हमें राइस को चला के भून लेना है। पुलाव इससे क्या है बहुत ही अच्छी बनती है। इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। अब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पर 1.5 चम्मच नमक ऐड किया है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कीजिएगा और इसे चला के पुलाव के साथ मिला लेना है। तो इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा और अपने फीडबैक मेरे साथ शेयर कीजिएगा। अगर रेसिपी पसंद आए तो लाइक और शेयर कीजिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो राइस को भूनने के बाद मैंने इसमें पानी को ऐड किया है। तो पानी हमें चावल के डबल ऐड करना है। जिस किसी भी चीज़ से ना आपने राइस का मेजरमेंट किया है उसके डबल आपको इसमें पानी ऐड करना है और पानी को हल्का गुनगुना ही रखना है। इससे क्या है, गुनगुना पानी ऐड करने से आपका पुलाव बहुत ही टेस्टी बनेगा और चावल जो है खिले खिले बनेंगे। अब इसे चला के हमें मिला लेना है और इसमें हमें शुगर ऐड करना है। बंगाली पुलाव है तो इसमें शुगर ज़रूरी है ऐड करना, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो मैंने यहाँ पे 5 टेबलस्पून के करीब शुगर ऐड किया है। अब इसे चला के मिला लेंगे। ये पुलाव बहुत ही टेस्टी होती है और चिकन के साथ तो ये बहुत ही अच्छी लगती है खाने में और बहुत जल्दी बन जाती है। अगर आपके घर कोई गेस्ट आए तो इस रेसिपी को आप ट्राई कर सकते हैं, उन्हें बहुत ही पसंद आएगी। कुकर के ढक्कन को अब बंद कर देना है और हाई फ्लेम पर हमें राइस को पकाना है। एक सीटी आने तक इसे पकाना है। जब तक पुलाव बन रही है तब तक हम चिकन को देख लेंगे। तो चिकन हमारी सॉफ्ट हो गई है। गैस की फ्लेम को मैंने धीमी रखा था। अब मैं इसमें मसाले ऐड करूँगी। तो 1.5 चम्मच के करीब मैंने इसमें कोरिएंडर एंड क्यूमिन पाउडर को ऐड किया है। दोनों को मैंने एक साथ मिला लिया था और इसे अच्छी तरह से चला के हम मिला लेंगे। अब हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे और इसे भी चिकन के साथ हमें अच्छी तरह से मिला लेना है और चिकन को हमें अच्छी तरह से फ्राई करना है तब तक जब तक कि मसाले अच्छी तरह से भुन ना जाए और ये जो टमाटर है सॉफ्ट ना हो जाए। तो ढक ढक के पकाइएगा तो चिकन बहुत ही टेस्टी बनती है। तो देखिए कुकर में सीटी आ गई है। अब हम गैस को बंद कर देंगे। इधर चिकन भी हमारी देखिए बहुत ही अच्छी तरह से भुन गई है, लेकिन अब हमें इसे और भी भुनना है। इसमें अब मैं 2 हरे मिर्च ऐड करूँगी। हरे मिर्च ज़रूर ऐड कीजिएगा, इससे क्या है हरी मिर्च की एक अलग फ्लेवर होती है, वो आपके चिकन में ऐड होगी और बहुत ही चिकन टेस्टी बनती है। तो चिकन हमारी बन ही गई है। अब इसे ग्रेवी बनाना है। और इधर देखिए कुकर का प्रेशर कम हो गया था तो मैंने कुकर को खोल के राइस को चेक कर लिया। तो देखिए राइस हमारे कितने खिले खिले बने हैं। चिकन भी हमारी अच्छी तरह से भुन गई है, मसाले अच्छी तरह से भुन गए हैं। तो अब हमें ग्रेवी बनाना है। तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें पानी ऐड कीजिएगा। मैंने यहाँ पे 2 गिलास ऐड किया है क्योंकि हमारे घर पे ना पुलाव के साथ या राइस के साथ ग्रेवी वाली चिकन सबको बहुत पसंद करते हैं।
अब इसे ढक देना है। तो देखिए मेरी चिकन बन गई थी। आज की ये रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और पसंद आई हो तो इसे अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर कीजिएगा। और मेरे चैनल पे नए हैं ना तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए आज के लिए बस यहीं तक, मैं मिलती हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and thank you so much for watching.